इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री रविंद्र जी जैन, बाहुबली भैया।
नमो उवज्झायाणं नमो लोये सब विषाउणम। पंच परमेष्टि भगवंतों की, आचार्य भगवान गुरुवर विशुद्धसागर जी महाराज की। या हम सभी अपने जीवन में निरंतर सुख की अभिवृद्धि के लिए नीति के विषयों का श्रवण कर रहे हैं। नीति एक ऐसा विषय है कि जिसमें दुख का लेश ना हो। नीति एक ऐसा विषय है जिसमें सिर्फ सुख ही सुख हो। और नीति जो है वो अहर्निश सजग रहना सिखाती है। कब कहाँ क्या करना है, कब कहाँ क्या नहीं करना है, ये सिखाने वाली होती है नीति। कल अपन ने नियत के ऊपर समझा था कि जिसकी नियत खराब है उसकी नियति खराब है। जिसकी व्यक्ति की नियत खराब है वो कुछ भी कर ले, नियति यानी भविष्य उसका पुण्य खराब ही है। आज यहाँ कह रहे हैं कि अपने जीवन में सावधानी भी प्रारंभ करें। जो व्यक्ति सावधान नहीं है वो परेशान है। दो चीज़ें हो गई, एक परेशानी एक सावधानी। अगर सावधानी है तो परेशानी नहीं है, और परेशानी है तो सावधानी नहीं है। हर वक्त सावधानी का जीवन जिए और किसी भी काम की जल्दबाजी ना करें। जो लोग जल्दबाजी करते हैं किसी भी काम की, ये आपने देखा होगा, बिना बेचारे जो करे सो पाछे पछताए, काम बिगाड़े आपनो जग में होत हसाए। जो लोग बिना विचारे कर लेते हैं, असावधानी पूर्वक कर लेते हैं, वो बेचारे, उसने बिना विचार के किया इसलिए कह रहे हैं उसको बेचारे। अब वो बेचारे आगे जाकर के पछताते हैं, जल्दबाजी में उन्होंने निर्णय ले लिया है। सावधानी से निर्णय लेते। मार्ग पर हजारों गाड़ियां दौड़ रही हैं, देखो आप कैसे दौड़ती हैं, अस्सी सौ की स्पीड में ऐसे हम्म, गाड़ी भगा रहे हैं, पूरे एक्सीलेटर ले रहे हैं, झटके में लगाते हैं ब्रेक, फिर आयु का हो जाता है ब्रेक।
जितनी दुर्घटनाएं हमने देखी हैं ये असावधानी कारण होती है, सावधानी से कभी कोई दुर्घटना नहीं होती। कल रास्ते में एकदम से एक सज्जन ने कार रोक ली अपनी, दर्शन के लिए उतर गए, और उसके पीछे बाइक वाले भी थे, लेकिन वो सावधान चल रहे थे कि यार यहाँ साधु लोग चल रहे हैं, हो सकता है कोई झटके में गाड़ी ब्रेक लगे तो। वहीं परसों असावधानी पूर्वक गाड़ी रोकी एक व्यक्ति ने तो उसकी ठुक गई। जितने भी प्रकार के एक्सीडेंट होते हैं, चाहे जीवन के हो चाहे गाड़ी के हो, वह असावधानी पूर्वक जल्दबाजी के निर्णय लेने से होते हैं। साधु वर्ग में भी समय आता है निर्णय लेने का कुछ, और आपने अगर जल्दबाजी में निर्णय ले लिया फिर जीवन भर रोना पड़ता है। मतलब तात्कालिक निर्णय ले लिया है। जब कुकर में एक माँ भोजन पकाने के लिए साग या दाल रखती है, दाल या सब्जी रखती है, तब वो क्या करती है, जैसी सीटी आती झटके से नहीं खोलती। क्यों? पहले वो पूरी गैस निकालती है उसकी, वो सीटी जो होती है उसको ऐसा ऐसा करके हिला हिला के, ताकि झटके से ना खोलेगी तो वो पूरी भाप उसके ऊपर लौट के आएगी। नहीं, वो निकल जाए दो, फिर खोलते हैं। अथवा उसने पानी कम रखा और दे सीटी दे सीटी दे सीटी चल रही है, फिर क्या होगा आखिरी में? गैस बंद करना भूल गई, फिर क्या होगा? कुकर फटेगा। ये असावधानी पूर्वक कार्य के जब वर्तमान में सामने आपके इतने बड़े बड़े हानियां हैं, तो सोचो आपकी फिर ये बड़ी बड़ी हानियां कैसे हो जाती हैं असावधानी से। असावधानी पूर्वक कभी कोई काम ना करें। पढ़ाई भी करें सावधानी पूर्वक, व्यापार भी करें सावधानी पूर्वक, कहीं गमनागमन कर रहे हैं तो सावधानी पूर्वक। सेल्फी के चक्कर में, सेल्फी के चक्कर में डाटा समाप्त। ऐसा सिर बाहर निकाला ट्रेन में और सेल्फी ले ले लटक के ले रहे, इतने में टर्न आ गया, झटका लगा हल्का सा, हाथ छुटक गया, आखिरी सेल्फी थी। समझिए, इन सारी वस्तुओं का विवेक से काम करें। असावधानी पूर्वक आप जो कुछ भी करोगे उसमें निश्चित हानि ही होगी। वो तो भवितव्यता है कि कोई बच जाता है।
जीव की भवितव्यता की कोई बच जाता है, नहीं तो आप ये निश्चित मानो कि हानि ही है। असावधानी और जल्दबाजी में किए गए काम जीवन की सबसे बड़ी भूलों में गिने जाते हैं। कभी आप याद करो, गाड़ी चलाते समय भिड़ गए हो, या ब्रेकर हो आपने देखा नहीं हो, गड्ढा हो आपने देखा नहीं हो, सौ की गति से गाड़ी हो गड्ढे आ जाए, फिर बाइक हो तो, कार तो ठीक है फिर भी संभल जाए, और बाइक हो तो अरे जब देखो आप गाड़ी बहुत गति में है और गड्ढा आ जाए तो पट्टा टूटता है उसका। जब गाड़ी का पट्टा टूट सकता है तो जीवन का पट्टा क्यों नहीं टूट सकता है। इसलिए अपने जीवन में जल्दबाजी ना करें, सावधान रहें, सजग रहें। मतलब ये आप अपने अंदर हर दिन दोहराओ कि जागते रहो, जागते रहो, जागते रहो, निरंतर जागते रहो। किसके लिए, क्यों जागते रहो? अरे इसलिए जागते रहो, निर्णय कहीं गलत ना ले लूं, कहीं कदम गलत ना रख लूं, भारी पड़ जाता है फिर। कई बार लोगों की कमर खिसक जाती है या फिर गुरिया खिसक जाता है। बोले कैसे खिसक गया? बोले ऊपर नीचे पैर रखने से नस चढ़ गई। अरे आपको विवेक से रखना था ना। पढ़ाई भी करें सावधानी पूर्वक, एग्जाम भी दें तो सावधानी पूर्वक, टेंशन लेना नहीं है, सावधान रहने की बात करें, टेंशन लेने की कोई बात नहीं कर रहे। किसी प्रकार की कोई संक्लिष्टता मत लो, कोई जोर मत लो, कोई भी काम करो सावधानी पूर्वक करो। सावधानी पूर्वक नहीं किया है बड़ी बड़ी हानि होगी। और जीवन की जितनी बड़ी हानियां हैं, जितनी बड़ी बड़ी भूलें हैं, वो आपके असावधानी के कारण ही हुई हैं। देख लो। अच्छा, आप जल्दी जल्दी में भावुकता में अगर किसी को आपने व्यापार के लिए सामग्री दे दी हो और पैसे नहीं लाया लौटा के, वो आदमी लौट के ना आया। अथवा भावुकता में किसी ने अपने मित्र को पैसा दे दिया उधार, अब आप देखो मित्र को दिया है पैसा उधार, तो पैसा तो लौटने वाला है नहीं, और वो मित्र भी लौटने वाला है नहीं, मित्रता से भी गए और पैसे से भी गए। इसलिए सावधान रहें। प्रायः सावधान व्यक्ति अपने जीवन में कम ही भूलें किया करते हैं। जो सावधान व्यक्ति रहते हैं वो अपने जीवन में बहुत कम गलतियां करते हैं, और अगर हो भी जाए तो बहुत छोटी सी होती है। कब कहाँ क्या नहीं करना है इसका ध्यान ज़्यादा रखना चाहिए, लेकिन भावुकता आपको ये करने नहीं देती।
जैसे भोजन बैठ के आप घर में करते हो, ऐसी ससुराल में करते हो ना। बताओ, किसी की शादी को तीस साल हो जाए, चालीस साल हो जाए, फिर भी वो व्यवस्थित रहता है, उसके बाद ससुराल गए भैया। अथवा किसी बड़े व्यक्ति के घर पे आपको बुलाया गया है न्योते के लिए, भोजन के लिए, मुख्यमंत्री ने आपको न्योता दिया है, उसके आप गए हो, ऐसे ही जाओगे भोजन करने? नहीं, और ऐसे ही वो चावल खाओगे ऐसे ऐसे करके, वहाँ चम्मच से अलग से स्टैंडर्ड बता के खाओगे, क्योंकि उस समय की वो योग्यता है। और उसने बुलाया है तो उसके गले में हाथ डाल के फोटो नहीं खिंचाओगे। ये ये सावधानी सजगता है। आपको पता है कि ठंडी का मौसम आ गया तो ठंडी के मौसम आने के पहले माताएं गद्दे, रजाई, पल्ले सुखाना चालू कर देती हैं। ये उनकी सावधानी है कि जीव ना हो। वो गेहूं के कंटेनर में, चावल के कंटेनर में पत्तियां, नीम की पत्ती डाल के रखती हैं, कर्पूर आदि डाल के रखते हैं। क्यों? कोई जीव ना हो। ये सावधानी का जीवन है। कोरोना के समय वही लोग परेशान हुए जो सावधान नहीं थे। जैनों के पास इतना गेहूं, दाल, चावल था कि जी लेते। सावधानी पूर्वक तो जो है वो भी चला जाएगा। ऐसा विचार करना कि अपने हमें सावधानी का और जागरूकता का जीवन जीना है, जीते जीते जीना है, मरते मरते नहीं जीना है। शेष आगे विचार करेंगे। भगवान महावीर स्वामी की।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री रविंद्र जी जैन, बाहुबली भैया।